हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल Healthy Life में। दोस्तों, इलायची एक लोकप्रिय मसाला है जिसे अक्सर बिरयानी व खीर जैसे व्यंजनों का जायका बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कई लोग इलायची का प्रयोग चाय बनाने में भी करते हैं। छोटे से आकार की इलायची को अपनी सुगंध और गुणों के लिए जाना जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इसका प्रयोग कई शारीरिक समस्याओं को ठीक करने के लिए भी किया जा सकता है। तो आज के ये वीडियो में हम इलायची के फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप ये चैनल पे नए हैं तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए और ऑल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इलायची के फ़ायदों के साथ। नंबर वन, पाचन में सुधार लाने के लिए। दोस्तों, इलायची में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। एक भारतीय अध्ययन के अनुसार इलायची का उपयोग पाचन तंत्र को बेहतर करने के लिए किया जा सकता है। साथ ही यह मेटाबॉलिज्म को उत्तेजित कर सकती है। इसका प्रयोग गैस्ट्रोइंटेस्टाइल बीमारियों जैसे दस्त व गैस आदि की रोकथाम के लिए भी किया जा सकता है। पेट की समस्याओं से निजात पाने का यह एक सटीक घरेलू उपाय है। नंबर टू, हृदय को स्वस्थ रखने के लिए। दोस्तों, जैसा कि हमने पहले भी बताया कि इलायची एंटीऑक्सीडेंट गुणों से समृद्ध होती है। इसका यह गुण हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा दे सकता है। इसमें फाइबर भी मौजूद होता है जो कोलेस्टेरॉल को स्तर को कम कर हृदय को फायदा पहुंचा सकता है। दिल की सेहत की बात करें तो काली इलायची हरी इलायची की तुलना में ज़्यादा कारगर तरीके से काम करती है, क्योंकि यह मेटाबॉलिक सिंड्रोम पर ज़्यादा प्रभावी रूप से काम कर सकती है। साथ ही हृदय रोग से पीड़ित रोगियों पर किए गए अध्ययन में इलायची फायदेमंद पाई गई है। नंबर थ्री, डिप्रेशन में फ़ायदेमंद। दोस्तों, एक स्वास्थ्य रिपोर्ट के अनुसार इलायची लोगों को डिप्रेशन से निपटने में मदद कर सकती है। इसके लिए बस इलायची के बीजों का पाउडर बनाएं और रोजाना बनने वाली चाय में चुटकी भर इस्तेमाल करें। आप जल्द ही अपने में सकारात्मक परिणाम को महसूस कर पाएंगे। नंबर फोर, अस्थमा का इलाज करने के लिए। दोस्तों, इलायची अस्थमा के मरीजों के लिए भी फायदेमंद हो सकती है। यह अस्थमा के लक्षण जैसे खांसी, सांस लेने में तकलीफ और सीने में जकड़न आदि को समाप्त कर सकती है। इलायची रक्त संचालन में मदद कर सांस लेने की प्रक्रिया को आसान बनाती है। इसके अलावा यह बलगम झिल्ली को आराम पहुंचाकर दर्द व सूजन की समस्या को भी कम करती है। इलायची पर हुए एक अध्ययन के अनुसार हरी इलायची अस्थमा के साथ साथ ब्रोंकाइटिस और अन्य सांस संबंधी समस्याओं का इलाज कर सकती है। नंबर फाइव, ओरल हेल्थ में सुधार के लिए। दोस्तों, इलायची में मौजूद एंटी माइक्रोबियल गुण मुंह के स्वास्थ्य के लिए कारगर सिद्ध हो सकते हैं।
इलायची स्ट्रेप्टोकोकस म्यूटन जैसे रोगजनकों से रक्षा कर सकती है। इसके अलावा इलायची का तेज स्वाद लार प्रवाह को उत्तेजित कर सकता है, जिससे दांतों के टूटने की आशंका कम हो सकती है। यह तो आप जानते ही होंगे कि इलायची सांस की दुर्गंध को आसानी से दूर कर सकती है। इलायची के साथ सौंफ का सेवन करने से मुंह से दुर्गंध नहीं आती है। नंबर सिक्स, ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए। दोस्तों, एक भारतीय अध्ययन के अनुसार इलायची रक्तचाप को कम करने की क्षमता रखती है। इसके लिए आप वेजिटेबल सूप में चुटकी भर पीसी हुई इलायची का प्रयोग कर सकते हैं। नंबर सेवन, हिचकी को रोकने के लिए। दोस्तों, हिचकी कोई बीमारी नहीं है, लेकिन कभी-कभी यह मूड को चिड़चिड़ा बना देती है। हिचकी की समस्या से निजात पाने के लिए आप इलायची का प्रयोग कर सकते हैं। बता दें कि इलायची एंटीऑक्सीडेंट से समृद्ध होती है, जिससे डायाफ्राम को आराम मिल सकता है। नंबर एट, भूख बढ़ाने के लिए। दोस्तों, अगर आपको भूख नहीं लगती है तो आप इलायची का प्रयोग कर सकते हैं। एक अध्ययन के अनुसार इलायची भूख न लगने का इलाज कर सकती है। यहाँ तक कि भूख बढ़ाने के लिए भी इलायची के तेल का प्रयोग किया जा सकता है। नंबर नौ, यौन स्वास्थ्य के लिए। दोस्तों, माना जाता है कि ayurved में कामेच्छा के लिए इलायची का सेवन करने की सलाह दी गई है। इलायची पुरुष और महिला में यौन ऊर्जा को बढ़ाने का काम कर सकती है। नंबर टेन, कैंसर से रोकथाम के लिए। दोस्तों, इलायची का इस्तेमाल कैंसर के प्राकृतिक उपचार के लिए किया जा सकता है। जानवरों पर किए गए परीक्षण से पता चलता है कि इलायची कैंसर को पनपने से रोकने में मदद कर सकती है। अध्ययन के अनुसार इलायची में कीमो प्रिवेंटिव गुण होता है जो त्वचा कैंसर के लिए लाभकारी हो सकता है। नंबर इलेवन, याददाश्त बढ़ाने के लिए। दोस्तों, जिन्हें याददाश्त की कमजोरी संबंधित शिकायत है वो इलायची का सेवन कर सकते हैं। एक अध्ययन के अनुसार इलायची सीखने और याददाश्त को बढ़ाने का काम कर सकती है। इसके लिए आप चाय में या अन्य खाद्य सामग्री में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चुटकी भर इलायची बेहतर परिणाम देने की क्षमता रखती है। नंबर ट्वेल्व, शरीर को डिटॉक्स करने के लिए। दोस्तों, व्यंजनों का जायका बढ़ाने के साथ साथ इलायची शरीर को डिटॉक्स करने के काम भी आती है। इलायची एंटी माइक्रोबियल गुण से समृद्ध होती है और यह शरीर से हानिकारक बैक्टीरिया को निकालने का काम कर सकती है। नंबर थर्टीन, त्वचा के लिए इलायची के फायदे। दोस्तों, आंतरिक स्वास्थ्य के साथ साथ इलायची त्वचा के लिए भी बहुत फायदेमंद है। इलायची आपकी त्वचा के रंग को निखार सकती है। इलायची से बना एसेंशियल ऑयल दाग धब्बों को दूर कर चेहरे को साफ कर गोरा बना सकता है। आप इलायची के तेल को बाजार से खरीद सकते हैं। उसका इस्तेमाल करने के लिए आपको गुनगुने पानी में दो तीन बूंदे इलायची के तेल की डालें और कॉटन पैड की मदद से चेहरे पर लगाएं। इसके अलावा एक चम्मच शहद के साथ एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर मिलाकर इसे चेहरे पर फेस मास्क की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि हमने पहले बताया कि इलायची एंटी माइक्रोबियल गुणों से समृद्ध होती है, इसलिए यह त्वचा पर एलर्जी जैसी समस्याओं के लिए कारगर हो सकती है। आप इस तरीके से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गुनगुने पानी में इलायची के तेल की दो तीन बूंदें डालें और रुई की मदद से प्रभावित जगह पर लगाएं।
एक चम्मच शहद के साथ एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर मिलाकर फेस पैक तैयार कर सकते हैं और उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर थर्टीन, रक्त संचालन में सुधार। दोस्तों, इलायची विटामिन सी से भरपूर होती है, जो एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है। इलायची शरीर के रक्त संचालन को सुचारू रूप से चलाने में मदद कर सकती है। नंबर फोर्टीन, थेराप्यूटिक प्रभाव। दोस्तों, इलायची एंटीसेप्टिक व एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से समृद्ध होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल स्किन प्रोडक्ट में किया जाता है। इलायची में मौजूद थेराप्यूटिक प्रभाव त्वचा को ठंडक प्रदान करने और आराम पहुंचाने का काम करता है। इसका इस्तेमाल इत्र में भी किया जाता है, जो इंद्रियों को उत्तेजित करने का काम कर सकता है। इसके अलावा इलायची का प्रयोग चेहरे के लिए बनाए जाने वाले साबुन में भी किया जाता है। नंबर फिफ्टीन, होठों के लिए। दोस्तों, इलायची के तेल का इस्तेमाल होठों के लिए बनने वाले सौंदर्य प्रसाधनों में भी किया जाता है। इलायची तेल युक्त लिप बाम होठों को चिकना और खूबसूरत बनाने का काम करती है। नंबर सिक्सटीन, बालों के लिए इलायची के फायदे। दोस्तों, इलायची विशेष रूप से काली इलायची में एंटीऑक्सीडेंट गुण होता है, जिस कारण यह स्कैल्प को स्वस्थ रखने का काम करती है। इससे आप स्कैल्प संबंधी समस्याओं से दूर रह सकते हैं। इलायची रोम छिद्र को पोषित करने का काम करती है। इलायची में एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं, जिस कारण स्कैल्प में जीवाणु पैदा नहीं होते हैं। आप नहाने से पहले इलायची के पानी से सिर धो सकते हैं। इलायची का पानी तैयार करने के लिए एक लीटर पानी में आधा चम्मच इलायची को कूट कर डालें और रात भर के लिए छोड़ दें। इसकी जगह आप इलायची पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर अगली सुबह इस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ayurved में इलायची को महत्वपूर्ण तत्व के रूप में पहचान दी गई है। इलायची एंटीऑक्सीडेटिव गुणों से समृद्ध होती है, जिसे बालों के लिए भी लाभकारी माना गया है। बालों के लिए आप इलायची के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह तेल बाल और रोम को स्वस्थ बनाने का काम करेगा और बालों की चमक भी बढ़ाएगा। तो दोस्तों, आशा रखता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको इलायची के फ़ायदों के बारे में उपयोगी जानकारी हासिल हुई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे अवश्य शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखिए, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। Thank you.